हेलो डियर फैंट्स कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे तो डियर फैंट्स आपके अपने चैनल ग्रीस अर्गिटक्चर पर आपका स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे 22 फिट वाई 22 फिट प्लॉट्चाइज प्लानिंग के वारे में जिसको हमने 3PH के बिदकार परगिंग प्लांग किया हुआ है चैनल पर पहली बार आएं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब पर लीजे आप आप देख रहे हैं यह हमारा 22 फिट भाई 42 फिट का प्लॉट साइज है जिसके वन साइड रोड है और त्री अधर साइड अधर लोगों की प्रॉपर्टी है यहां से हमने एंट्री दी हुई है 9 फिट 6 की यह हमारी एंट्री रहेगी एंट्री करते ही आपके लिए पार्क पार्क हो जाएगी यहां आप एवरेज लंबाई की कोई भी कार आजानी से पार्क कर सकते हैं फ्रंट पर फ्रंट्स हमने कोमन टॉलेट डिजान के हुआ है 5 फिट 6 वाई 4 फिट का जिसका वेंटिलेशन हमने रोड की साइड दे रखा है जिसमें यह हमारा टॉलेट सीट यहां से आप घर में एंट्री करते हैं एंट्री करते हैं आपके लिए लोबी एरिया 11 फिट वाई 7 फिट 6 इंच का दिया हुआ है जिसमें यह हमारा बैड रहेगा यह हमारा टीवी यूनिट रहेगा यहां से फ्रंट्स आप एंट्री करेंगे तो यह हमारा फ्रंट पर ही 11 फिट वाई 9 फिट 3 इंच का जिसमें यह बैड रहेगा यह हमारा बाड्रोब रहेगा यहां फ्रेंट्स विंडो रहेगा इस विंडो से आप बैड्रूम के लिए cooler या फिर विंडो इसी लगा सकते हैं और इस विंडो से बैड्रूम में proper light रहेगी और air circulation रहेगा फिर आप यहां से आगे बढ़ेंगे तो यह ब्रेंट से हमारा kitchen रहेगा जो की open kitchen है modular kitchen है 9 फिट वाई 7 फिट का जिसमें यह हमारा gas stop यह हमारा sink रहेगा kitchen का जो ventilation है वो हमने open area की तरफ यानि parking area की तरफ दे रखा है जिससे kitchen का proper ventilation हो सके और main gate पर proper visibility रहेगे यहां से आप आगे बढ़ेंगे तो यह हमारा दूसरा toilet रहेगा इस गर में जिसका size चार फिट वाई 7 फिट है जिसके ventilation के लिए पीछे हमने OTS दे रखा है यह हमारा OTS रहेगा और यह ventilation रहेगा फिर फ्रैंस आप यहां से आगे बढ़ेंगे तो यह हमारा दूसरा bedroom रहेगा 10 फिट वाई 12 फिट चैंज का जिसमें यह हमारा बैड रहेगा यह हमारा टीवी यूनिट रहेगा यह हमारा wardrobe रहेगा बैड रूम के जस्ट पीछे हमने open utility area दे रखा है जो कि ventilation के इस परपस से है या फिर आप इसमें अपनी washing machine कपड़े दो सकते हैं कपड़े सुका सकते हैं और बैड रूम के लिए cooler भी यहां से लगा सकते हैं दिया हुआ है फिर फ्रेंट्स यहां से आप आगे बढ़ेंगे तो यह हमारा तीसरा बैड रूम रहेगा इस गरगा दस फिट चैन चबाई 12 फिट का है जिसमें यह हमारा बैड यह हमारा बाड रोग और यह हमारा टीवी यूनिट रहेगा जिसका ventilation हमने open की तरब दे रखा है यहां से ब लेना चाहते है तो आप ले सकते हैं और आप अपने गर का नक्सा अपने अकौर्डिंग बास्टू के कम से कम फीस में हमशेग्चाइन करवाना चाहते हैं तो फ्रेंट्स एक बाद जरूर कोल करिएगा कॉंटेक्ट नंबर आपके लिए डिस्कॉप्शन बॉक्स में दिया हुआ है थैंक यू वर वाचिंग वेल ते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै वारत